Hello viewers, welcome to my YouTube channel इस video में जानिए पूजा में उप्योग होने वाली सामगरी का क्या मेहतव होता है पूजा में इस्वर की उपासना में उप्योग होने वाली सामगरी जैसे धूप, दीप, परशाद और फूल हर चीज का अपना महतव है और ये पूजा को सफल बनाने के महत्वपूर्ण अंग है इसलिए तो मंदिर में कुछ देर बैठने भर से अपार मांसिक सुख मिलता है मन शांत हो जाता है चलिए जान लेते हैं इस वर की हर रूप की उपासना में इन पूजन सामग्रियों का उपयोग क्यों होता है पूजा में अगरबत्ती व्यक्ति के मन को एकागर करने के लिए सुगन्द का प्रियोग करते हैं तनाव घटाने के लिए सुगन्द का प्रियोग किया जाता है सुगन से व्यक्ति अपने मन की तमाम चिंताओं को तुरंत ही दूर कर सकता है इसलिए पूजा के दुरान धूप बत्ती या अगर्बत्ती का प्रियोग किया जाता है अगर्बत्ती की तुल्ला में धूप बत्ती का प्रियोग जादा अच्छा मानते है दूबत्ती या तो पूजा के पहले जलाएं या पूजा के बाद आम तोर पूजा के लिए चंदर की दूबत्ती का प्रियोग करना उत्तम होता है पूजा में दीपक का महतव हम इश्वर को प्रकास के रूप में मानते हैं इसलिए दीपक जला कर उसकी जोती के रूप में इश्वर को स्तापित करते हैं दीपक से एकागिर्ता और उर्जा दोनों फ्राप्त होते हैं अलग-अलग मुखी दीपक जला कर अलग-अलग मनोकामनाई पूर्ण की जा सकती हैं आप तोर पर एक मुखी दीपक जलाना सबसे उत्तम होता है पूजा उपासना में परशाद का महतव इश्वर के हर रूप को अलग-अलग तरह के परशाद चड़ाया जाते हैं इश्वर की कृपा को अपने अंदर लाने के लिए परशाद चड़ाते हैं परशाद चड़ाने के बाद परशाद ग्रहन भी किया जाता है प्रशाद के बिना भी पूजा हो सकती है लेकिन पूजा में प्रशाद हो तो और भी अच्छा होगा प्रशाद में कोई भी सात्वी चीज चढ़ा सकते है फल, मिठाई और जल भी प्रशाद के रूपे चढ़ाया जा सकता है कुछ नए हो सके तो शक्र चड़ारा उत्तब होता है वैसे सफेद वस्तुओं का प्रशाद सबसे उत्तब मारा जाता है पूजा में फूलों का महतब इश्वर को फूल चड़ा कर हम अपनी भावनाएं व्यक्त करते हैं खुद भी फूलों का प्रियोग करके हम अपने मन को बहतर बनाने की कोशिश करते हैं अलग-अलग रंग और सुगंद के फूल अलग-अलग तरह की भावनाएं दर्शाते हैं ये फूल मानसिक भी हो सकते हैं और सात्विक भी इन फूलों को अपने इश्ट देव को अर्फित करना चाहिए तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि पूजा में उप्यों को होने माली सामगरी का क्या महत्व होता है अगर आपको मेरे द्वारा दी गई है जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रियेजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक पर वाचिक मैं वीडियो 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 आप गूट देग्या